Lebanon देश का 12 साल का एक लड़का एक आदमी पर छुरा भोंक के जेल चला जाता है और वहां जाकर वो क्यों अपनी मम्मी पापा के ऊपर केस कर देता है। capernaum movie की इसी कहानी को लेकर आज हम विस्तार में आलोचना करेंगे। movie के शुरू में जियान नाम का एक लड़का कोर्ट रूम के अंदर दिखाई देता है, जहां पर उसके पेरेंट्स भी मौजूद थे। जब जज जियान का उम्र पूछता है तो जियान की लॉयर बताती है कि जियान का कोई बर्थ सर्टिफिकेट कभी बनाया ही नहीं गया है और वही पता चलता है कि जियान अपने मम्मी पापा के ऊपर केस करना चाहता है। उसके बाद फिर से पास्ट का सीन दिखाया जाता है। उस सीन में जियान को देखा जाता है एक प्रिस्क्रिप्शन लेकर घूम रहा है। जब एक फार्मासिस्ट उसे पूछता है कि ये किसका है तो वो बताता है कि ये प्रिस्क्रिप्शन उसकी मम्मी की है। फिर फार्मासिस्ट पूछता है कि उसके बदले उसके पेरेंट्स क्यों नहीं आई, तो जियान बोलता है उसकी मम्मी की एक ऑपरेशन हुई है और पापा पैरालाइज्ड है। उसके बाद वो मेडिसिन्स लेकर अपना घर जाता है। फिर वो और उसका पेरेंट्स मिलकर सारे मेडिसिन्स को एक साथ पानी के अंदर मिलाते हैं और उस पानी के अंदर कुछ कपड़े को भिगो के रखते हैं। फिर जियान जेल जाकर उन कपड़ों को बेचता है और जेल के अंदर उन कपड़ों को धोकर जो पानी निकलता है उससे जेल की कैदी ड्रग्स की तरह यूज करते हैं। इसी तरह से जियान का परिवार पैसे कमाते हैं और इसी के साथ साथ जियान अपने मकान मालिक आसाद के दुकान में भी काम करता है। जियान के कुछ बहनें हैं, परंतु जियान के पापा कुछ काम नहीं करता है और सारा दिन घर पर बैठे रहते हैं। अगली सुबह जियान अपनी बहन सहर के साथ सड़क पर जूस बेच रहा था, तभी उसकी बहन को फर्स्ट पीरियड्स हो जाती है। तो जियान उसे घर ले जाकर उसके कपड़े धो देता है और कहता है कि अगर ये बात वो मम्मी को बताएगी तो उसे जियान आसद को दे देगा और ये भी बताता है कि आसाद एक खराब लड़का है। फिर जियान अपना टी शर्ट बहन को देता है सैनिटरी पैड्स की तरह इस्तेमाल करने के लिए। फिर वो दुकान चला जाता है और वहां से अपनी बहन के लिए कुछ सैनिटरी पैड्स चुरा के ले आता है। उसी रात को जियान घर पर बताता है कि वो स्कूल जाना चाहता है, पर जियान के पापा मना कर देता है क्योंकि अगर जियान स्कूल जाएगा तो आसाद की दुकान पर काम करने वाला कोई नहीं होगा, तो आसाद उन लोगों को घर से निकाल भी सकता है। जियान के पापा खुद कोई काम करना नहीं चाहता था, तो जियान का स्कूल जाने का सपना सपना ही रह जाता है। एक दिन जियान काम से घर लौटकर देखता है घर के सामने दो मुर्गा है और घर के अंदर देखता है कि आसाद और सहर पास पास बैठे हुए हैं और आसाद के पापा भी आया हुआ है। तो जियान बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है ये सोच के कि दो मुर्गे के लिए उसके परिवार उसके बहन को बेच दे रहे हैं। वो मम्मी से इस बारे में झगड़ा करता है, पर उसकी मम्मी उसे इग्नोर कर देती है।
अगले दिन जियान सहर को लेकर भागने का सोचता है, पर उसके पेरेंट्स सहर को आसाद के पास दे आते हैं, तो वो बहुत ही दुखी हो जाता है और घर छोड़कर चला जाता है। फिर वो एक बस पकड़ के दूसरा जगह चला जाता है। उसके बाद जियान एक अम्यूजमेंट पार्क में दिखता है, जहां पर थोड़ी देर घूमने के बाद वो एक रेस्टोरेंट जाता है, जहां राहिल नाम की एक औरत उसे खाने के लिए कुछ देती है। फिर वो बहुत जगह काम मांगने के लिए जाता है, पर उसे कहीं भी काम नहीं मिलता है। दूसरी एक सीन में राहिल को फिर से दिखाई जाती है और वहाँ पर पता चलता है कि वो एक इलीगल इमिग्रेंट है और काम के वक्त वो वॉशरूम में उसका बेटा योनस को छुपा के रखती है। शाम को जियान उस पार्क में फिर से जाता है और जब राहिल घर वापस जा रही होती है तब जियान उससे खाना मांगता है, तो राहिल उसे घर लेकर जाती है और खाना खिलाती है। अगले दिन राहिल उसके बेटे को जियान के पास छोड़ के काम पर जाती है और काम से वापस आने के वक्त एक केक छुपा के ले आती है जियान और उसके बेटे के लिए। और उसके बाद राहिल एस्प्रो नाम के एक आदमी के पास जाती है जो कि फेक डॉक्यूमेंट्स बना सकता है। राहिल 9000 US dollar में अपनी फेक डॉक्यूमेंट्स बनाना चाहती थी, पर वो आदमी $15,000 डिमांड कर रहा था। और वो आदमी ये भी बताता है कि अगर राहिल अपने बेटे को उसे बेच दे तो वो फ्री में डॉक्यूमेंट्स बना देगा। ये सुन के राहिल गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि वो अपनी बेटे को कभी नहीं बेचेगी, चाहे कितना भी पैसा दे दिया जाए। फिर राहिल उसके बेटे के पापा के पास जाती है बाकी के पैसे मैनेज करने के लिए, पर वो मना कर देता है। फिर वो एक सैलून जाती है और अपनी बाल बेच देती है कुछ पैसों के लिए। अगले दिन राहिल काम पर जाती है पर रात को वापस नहीं आती है, तो जियान चिंता करने लगता है और सुबह वो राहिल जहाँ काम करती है वहाँ जाता है योनस को लेकर, पर वहाँ का ओनर बताता है कि राहिल कल भी काम पर नहीं आई थी। पर वहाँ से जियान को एस्प्रो के बारे में पता चलता है, तो वो एस्प्रो के वहाँ जाके राहिल के बारे में पूछता है, पर एस्प्रो को भी राहिल के बारे में कुछ पता नहीं था। फिर एस्प्रो जियान को कोल्ड ड्रिंक्स देता है और योनस को उसके पास बेच देने के लिए बोलता है, पर जियान मना कर देता है और तुरंत वहां से निकल जाता है। दूसरी सीन में दिखाया जाता है कि राहिल को पुलिस ने पकड़ लिया है और अगर पुलिस को योनस के बारे में पता चलेगा तो योनस को भी वो लोग पकड़ लेगा। और इस तरफ जियान इधर उधर घूम रहा था और बहुत लोगों से खाना मांग रहा था, पर कोई दे नहीं रहा था। तो जियान एक दूध का बॉटल चुराता है और योनस को खाने के लिए देता है, पर योनस वो खाता नहीं है क्योंकि ये उसकी माँ का दूध नहीं है।
फिर जियान कुछ बर्फ ले आता है और दोनों मिलके खाने लगते हैं। उसके बाद जियान फिश मार्केट जाता है और कुछ फेंका हुआ मछली ले आकर पकाता है और उसे दोनों मिलकर खाते हैं। दोनों बाहर जाके देखता है कि दो बच्चे स्केटबोर्ड लेकर खेल रहा है, तो जियान उन लोगों से वो स्केटबोर्ड छीन लेता है और उसमें योनस को बिठाकर खाना ढूंढने के लिए निकल जाता है। फिर जियान को दिखता है कि एक जगह फ्री में खाना बटा जा रहा है, तो वो वहां पर जाता है और दोनों मिलकर खाना खाते हैं। फिर घर का एक वाटर फिल्टर निकाल के वो एस्प्रो के पास बेचने जाता है और एस्प्रो फिर से योनस को बेचने की बात करता है और ये भी बताता है कि उसे बेचने से जियान को कुछ पैसा मिल जाएगा और योनस को एक परिवार। पर फिर से जियान मना कर देता है और जियान बताता है कि उसे टर्की जाना है, तो एस्प्रो उसे बताता है कि वो उसे कहीं भी भेज सकता है, बस राहिल को राजी करवानी होगी योनस को बेचने के लिए। फिर जियान एक मेडिकल शॉप जाता है और वहां से कुछ मेडिसिन्स खरीद के वही वाला ड्रग्स बनाता है जो उसका फैमिली बनाता था और उसे बेच के जो पैसा आता था वो उसी जगह रखता है जहां राहिल रखती थी। फिर एक दिन कुछ लुटेरे जियान को मार के उसका सारा पैसा और ड्रग्स लेकर चला जाता है। वहां से जियान घर आके देखता है कि उसके घर पर ताला लगा हुआ है और वो ताला तोड़ने की कोशिश करता है, पर वहां पर एक औरत आके जियान को भगा देती है। फिर जियान के पास और कोई विकल्प ना होने के कारण वो योनस को बेच देता है। तो एस्प्रो उसे $300 देता है और पासपोर्ट लाने के लिए कहता है। वो उसका घर जाता है पासपोर्ट बनाने के लिए, पर वहाँ उसे पता चलता है उसके मम्मी पापा उसका कोई आइडेंटिटी प्रूफ अभी तक बनाया ही नहीं है। और उसे ये भी पता चलता है कि उसकी बहन सहर मर गई है। तो गुस्से में आकर आसाद को छुरा भोंक देता है। इसके बाद पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेता है। तो जेल में जाकर वो फिर से राहिल से मिलता है। जियान को बच्चों के सेल में रखा गया था जहां एक टीवी था। उस टीवी पर एक रियलिटी शो चल रहा था और उस रियलिटी शो में कॉल करके जियान बोलता है कि वो अपनी मम्मी पापा के ऊपर केस करना चाहता है। फिर उस चैनल के प्रोडक्शन टीम जेल से बात करके केस को ओपन करता है। उसके बाद जियान के मम्मी पापा और आसद को कोर्ट बुलाया जाता है। जियान के मम्मी पापा उसके बेटे शहर की शादी आसाद से देने के कारण अपनी गरीबी को बताता है। फिर जज जियान से पूछता है कि वो क्या चाहता है, तो जियान बताता है कि वो चाहता है उसके मम्मी पापा और बच्चे ना ले। फिर जियान पुलिस को इंफॉर्मेशन शेयर करता है और पुलिस एक वेयरहाउस रेड करके बहुत लोगों को पकड़ते हैं और वहां से योनस को भी रेस्क्यू करते हैं। उसके बाद पुलिस एस्प्रो को अरेस्ट कर लेता है बच्चों को दूसरी देश भेजकर उनसे चाइल्ड लेबर करवाने के जुर्म में।
और अंत में एक एनजीओ राहिल और योनस को मिला देता है और कोर्ट जियान को लीगल डॉक्यूमेंट्स बनाने में हेल्प करता है। और ये movie एक अच्छा सा सोशल मैसेज देते हुए यहीं पर ख़त्म हो जाती है। और अगर आप एक साइंटिस्ट के ऐसे आविष्कार के बारे में जानना चाहते हैं कि जिससे अतीत के हर घटनाओं को देखा जा सकता है, तो फिर राइट साइड के वीडियो पर क्लिक करें।
चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम रोज़ ऐसे ही वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।